बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को देख सकते हैं बेल आइकन प्रेस करके, तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ फेसबुक यूट्यूब पे फॉलो करें। वहीं पे आज हम बात करेंगे आपके राशिफल की। 11 जनवरी 2022 का दिन है और आज है मंगलवार। वहीं पे अगर तिथि की बात कर ली जाए तो पौष मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है। ये तिथि रहेगी दोपहर के दो बज के बाईस मिनट तक की। इसके बाद दश-, दशमी तिथि आरंभ हो जाएगी। वहीं पे अश्विनी नक्षत्र रहेगा सुबह ग्यारह बज के दस मिनट तक। इसके बाद भरणी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा, जो कि सारा दिन भरणी नक्षत्र रहेगा। राहु काल की बात कर ली जाए तो राहु काल का जो समय रहेगा वो रहेगा लगभग दोपहर के तीन पंद्रह से लेकर के शाम के चार बज के पैंतीस मिनट तक का। इस दौरान आपको किसी भी तरह के मांगलिक कार्य नहीं करने हैं। वहीं पे चंद्रमा सारा दिन मेष राशि में रहेंगे। तो जानेंगे किस तरह से बारह राशियों का हाल रहेगा। बात करेंगे मेष से लेकर के मीन राशि के जातकों की। तो सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि के कार्ड्स आज के दिन क्या कहते हैं। मेष राशि के लिए कार्ड्स आए हैं द मून, द एम्परर और उसके साथ साथ कार्ड आया है फोर ऑफ स्वॉर्ड्स। देखा जाए तो आज का दिन थोड़ा सा आपका चुनौती भरा रह सकता है स्वास्थ्य को लेकर के। स्वास्थ्य का ध्यान रखने की बहुत अधिक आवश्यकता है। वहीं पे मूड स्विंग्स होते रहेंगे, कहीं ना कहीं क्रोध आना, कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेशन होना, तो ये चीजें होती रहेंगी। अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। इसके अलावा किसी पर भी, अपनों पर स्पेशली ज्यादा विश्वास करके ना चले, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। इसके अलावा आप लोगों के लिए उपाय करना क्या सही रहेगा, आज के दिन लाल मसूर की दाल का दान करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की। तो वृषभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं पेज ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे eight of cups, eight of swords. तो आपके लिए दिन थोड़ा सा एक इमोशनल टच के हिसाब से नेगेटिव हो सकता है, चुनौती भरा हो सकता है। इसके अलावा अगर देखा जाए अपनी ही लापरवाहियों की वजह से आपका मूड ऑफ होगा। कोशिश करें अपने पार्टनर को समझने की कोशिश करें, वहीं पे करियर पे फोकस करने की कोशिश करें। अपने आप में ही थोड़ा सा स्टकनेस आपके अंदर लगी रहेगी जिसकी वजह से आपको परेशानी होगी। वृषभ राशि वालों के लिए उपाय करना कैसे ही रहेगा, आज के दिन केवड़े का इत्र हनुमान जी को अर्पित करें। बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। तो मिथुन राशि के लिए जो कार्ड्स आ रहे हैं वो आ रहे हैं six of pentacles, king of wands, वहीं पे पेज ऑफ कप्स। दिन बहुत ही अच्छा रहेगा, मगर कहीं ना कहीं रिश्तों को लेकर के लापरवाही हो सकती है, तो लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। करियर में कहीं नई अपॉर्चुनिटी आपको आ सकती है। लेन देन आज के दिन काफी हद तक होगा और अच्छा भी रहेगा। अगर आप किसी तरह की इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो बहुत अच्छा आपके लिए समय है आज के दिन। तो मिथुन राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन बनारसी पान का बीड़ा आप हनुमान जी को अर्पित करें।
बात करेंगे अगली राशि, कर्क राशि के जातकों की। तो हैंग्ड मैन, इसके साथ साथ सेवन ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे एस ऑफ वॉन्ड्स आपके लिए कार्ड्स आए हैं। करियर को लेकर के कहीं ना कहीं आपको आज नई ग्रोथ मिलेगी, नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। मगर हाँ, पैसों को लेकर के थोड़ा सा दिन जो है आपका नकारात्मक रहेगा, क्योंकि क्योंकि कहीं ना कहीं देखा जाए पैसों को लेकर के आज के दिन परेशानी आपको आ सकती है। इन्वेस्टमेंट करने का आज के दिन सही समय नहीं है, तो इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी मत कीजिएगा। रिश्तों को लेकर के थोड़ी अनबन हो सकती है, विवाद हो सकते हैं, विवाद से बच के रहिएगा। कर्क राशि के लिए उपाय बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप वरक, चांदी का वरक हनुमान जी को अर्पित करें तो आपको लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं द डेविल, इसके साथ साथ queen of swords, the magician. अब देखिए, किसी के भी इन्फ्लुएंस में आने से बचना है। अगर कोई व्यक्ति आपको किसी चीज को लेकर के सिखाता है या कान भरता है तो इन सब चीजों से बच के रहना है। इसके अलावा आज के दिन आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलने मिलने वाले हैं। अगर किसी तरह की परीक्षा की तैयारी कर रहे थे तो पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। वहीं पे नौकरी से संबंधित भी कहीं ना कहीं नई अपॉर्चुनिटी आज आपको मिल सकती है। आपके जो मित्र महिला है वो बहुत ज़्यादा आज के दिन सपोर्टिव रहेंगी, उनकी वजह से कहीं ना कहीं आज आपका लेडी लक भी काम कर सकता है। तो आपके लिए सिंह राशि वालों उपाय सही रहेगा यदि आज के दिन आप गुड़ का दान करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के लिए कार्ड्स आए हैं five of cups, the empress, ace of wands. तो दिन बहुत ज्यादा अच्छा रहने वाला है। शॉपिंग पे जा सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं, स्पेशली अपने स्पाउस के साथ जो है आप अपना काम जो है आज के दिन आगे बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा उनको इन्वॉल्व कर सकते हैं अपने बिजनेस में, अगर आपका बिजनेस है वहीं पे शॉपिंग वगैरह ये सब चीजें आज के दिन चलती रहेंगी। करियर को लेकर के नई अपॉर्चुनिटीज आज के दिन आ सकती हैं। तो आ, कन्या राशि वालों के लिए उपाय सही रहेगा यदि आज के दिन पीपल के पत्ते पर आप राम नाम लिख करके हनुमान जी को अर्पित करें। बात करेंगे हम तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के लिए कार्ड्स आए हैं the temperance, king of pentacles, वहीं पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। दिन बहुत अच्छा रहेगा, स्टेबिलिटी रहेगी काम को लेकर के, वहीं पे हर एक चीज को सही तरह से बैलेंस कर पाएंगे, सूझबूझ से काम ले पाएंगे, वहीं पे इच्छाएं भी पूरी हो सकती हैं। तो तुला राशि वालों का दिन बहुत ही ज्यादा शुभ रहने वाला है। आप आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा यदि आप हनुमान जी को आज के दिन केवड़े का इत्र अर्पित करें। बात करेंगे अगली राशि की, हम बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों की। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं पेज ऑफ पेंटिकल्स, एम्प्रेस, इसके साथ साथ फाइव ऑफ कप्स। थोड़ा सा आपको अपने आप के वजह से ही आज के दिन इमोशनली स्ट्रेस हो सकता है। वहीं पे आज अपने आ, या लव्ड वंस के साथ आप घूमने फिरने जा सकते हैं। जो लोग सोच रहे थे दाम्पत्य जीवन में व्यतीत कर रहे थे, संतान प्राप्ति की एक्सपेक्टेशन कर रहे थे, तो उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। पैसों को लेकर के लापरवाही हो सकती है, धन से संबंधित हानि हो सकती है, इसलिए ला ध्यान रख करके चले। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए उपाय सही रहेगा यदि आज के दिन हनुमान जी को सिंदूर अर्पित करते हैं तो आपको लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं क्वीन ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे मैजिशियन, एस ऑफ वॉन्ड्स। तो दिन बहुत अच्छा रहने वाला है, नई अपॉर्चुनिटीज आने वाली हैं। जिन चीज़ों के लिए आप इंतजार कर रहे थे कहीं ना कहीं उस चीज़ के लिए आपको फ्रूटफुल रिजल्ट मिलेंगे। तो दिन बहुत ही ज़्यादा आपका बेहतरीन रहेगा। वहीं पे माता या माता जैसी कोई महिला आपके लिए आज के दिन बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रहेंगी। तो धनु राशि वालों के लिए शुभ रहेगा यदि आज के दिन आप लाल मसूर की दाल और गेहूं का दान करें। बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के लिए कार्ड्स आए हैं ace of pentacles, the devil और इसके साथ साथ पेज ऑफ वॉन्ड्स। अपने ही लापरवाहियों की वजह से किसी थर्ड पर्सन के इन्फ्लुएंस में आकर के आप परेशान हो सकते हैं। अपने घर में किसी की इंटरफेरेंस आज के दिन अलाउ बिल्कुल भी ना करें, वैसे भी ना करें। वहीं पे धन से संबंधित नए मामले जो हैं वो बनते रहेंगे और आपके लिए स्थिति काफी हद तक अनुकूल रहेगी। मकर राशि वालों के लिए बेहतर रहेगा आज के दिन लौंग का जोड़ा हनुमान जी को अर्पित करें। बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं five of pentacles, nine of cups, knight of wands. वहीं पे अगर देखा जाए आज के दिन ट्रैवलिंग हो सकती है, भागा दौड़ी का दिन रहेगा, आपकी इच्छाएं भी पूरी हो सकती है, मगर पैसों से संबंधित हानि होगी, तो पैसों का थोड़ा सा ध्यान रख करके चले। उपाय आपके लिए सही रहेगा कपूर का आज के दिन हनुमान जी को दान जरूर करें, हनुमान जी के मंदिर में कपूर का दान करें। बात करेंगे अंतिम राशि की यानी मीन राशि के जातकों की। तो मीन राशि के लिए कार्ड्स आए हैं eight of pentacles, the fool, इसके साथ साथ कार्ड आया है आपके लिए नाइन ऑफ सॉर्ड्स। स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आवश्यकता है, नई चीजों की शुरुआत हो सकती है, मगर वहीं पे अगर देखा जाए कोई ना कोई व्यक्ति आपको किसी अच्छी विषय में सलाह दे रहा है तो उसको सलाह को जरूर मानिएगा, नजरअंदाज बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो आपका ही नुकसान होगा। मीन राशि के लिए उपाय सही रहेगा यदि आज के दिन लाल वस्त्रों का दान करें, आपको लाभ प्राप्त होगा। तो अं-, अंतिम में टिप ऑफ द डे की बात करेंगे। अगर किसी भी तरह से आपको परेशानी आ रही है, संकट मोचन हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए आज के दिन हनुमान जी को गेहूं, केसर, लाल चंदन, लाल गुलाब, इसके साथ साथ सिंदूर, शहद जरूर अर्पित करें। वहीं पे लाल कनेर के पुष्प और लाल पत्थरों का इस्तेमाल जरूर करें, इनकी पूजा करें। ओम हन हनुमंते नमः मंत्र का जप करें, बजरंग बाण का पाठ करें, आपकी सभी तरह की समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। तो और भी ऐसे विषय लेकर के आऊंगी मैं, देखना तो भूलिए करिश्मा के करिश्माई पत्ते केवल astro Tak पे। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय श्री राधे।